हेलो फ्रेंड्स, आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके अपने channel legal help in Hindi में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे आरोपी यानी कि अभियुक्त के अधिकारों के बारे में। हमारा संविधान इसका भी प्रोविज़न करता है कि उन लोगों को भी पर्याप्त सुरक्षा मिले जिन पर अलग-अलग अपराधों के आरोप लगाए गए हैं। ज़्यादातर ऐसा विश्वास कर लिया जाता है कि जिस पर भी किसी अपराध का आरोप लगता है वो दोषी ही है, यानी कि समाज उसे दोषी मान लेता है। लेकिन जब तक कोर्ट किसी व्यक्ति को किसी अपराध का दोषी नहीं ठहराता तब तक उसे दोषी नहीं माना जा सकता। ये भी ज़रूरी है कि किसी अपराध के आरोपी को खुद को बचाने के लिए पूरे-पूरे अवसर मिलने चाहिए। कोर्ट निष्पक्ष मुकदमे के लिए संविधान तीन अधिकारों की व्यवस्था करता है इस तरह के लोगों के लिए, जिसमें से पहला अधिकार तो ये है कि किसी भी व्यक्ति को एक ही अपराध के लिए एक बार से ज़्यादा सज़ा नहीं दी जाएगी। यानी कि अगर किसी व्यक्ति ने कोई अपराध किया है और उसको उस अपराध के लिए सज़ा भी मिल चुकी है तो किसी भी कोर्ट में उसी अपराध के लिए मुकदमा नहीं चलाया जाएगा और ना ही उसको सज़ा दी जा सकती है। और दूसरा ये कि कोई भी कानून किसी भी काम को पिछली तारीख से अपराध घोषित नहीं कर सकेगा। ऐसा किसी भी कानून के पास पावर नहीं है कि किसी भी काम को पिछली तारीखों से अपराधी घोषित कर दिया जाए या अपराध बना दिया जाए। और तीसरा ये कि किसी भी व्यक्ति को खुद के खिलाफ साक्ष्य देने के लिए नहीं कहा जाएगा। किसी भी कोर्ट के पास या किसी भी व्यक्ति के पास ऐसा कोई भी पावर नहीं है कि वो किसी व्यक्ति को, आरोपी को ये मजबूर करे कि वो अपने ही खिलाफ कोई साक्ष्य यानी कि एविडेंस को प्रस्तुत करे और अपने आप को ही अपराधी घोषित कर दे। तो ये तीन तरह के अधिकार हैं जो संविधान में किसी आरोपी व्यक्ति को यानी कि अभियुक्त को दिए जाते हैं। होप कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अच्छा लगा है तो आप इसे लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।